हरे कृष्णा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Nursing Adhikari पे। फ्रेंड्स, कैसी चल रही है आपकी Norcet की तैयारी? आशा करता हूँ बहुत बढ़िया चल रही होगी। मैंने आपको रिसेंटली एक video में बताया थे कि 100 ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हमेशा एग्जाम में Norcet की में क्वेश्चन आता ही आता है। तो उन्हीं 100 टॉपिक्स में से मैं आज आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जिसमें से रिसेंटली पूछा भी गया है एग्जाम में, जैसे कि Venturi mask के किस कलर के एडेप्टर से कितना परसेंट ऑक्सीजन दिया जाता है, या फिर सबसे हाईएस्ट जो कंसंट्रेशन है ऑक्सीजन देने का वो कौन सा मेथड है, ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा चुके हैं। इसलिए आज हम यही क्वेश्चंस कवर करने वाला टॉपिक जिसे हम Oxygen Therapy कहते हैं वो आज पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, Oxygen Therapy है क्या बेसिकली और किन किन मेथड से दी जाती है, कितना परसेंट ऑक्सीजन किस मेथड से डिलीवर किया जाता है, ये सब हम इस video में कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं हमारे video को। और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। फ्रेंड्स, हमारा जो Oxygen Therapy है इस टॉपिक को हम इस तरह से कवर करेंगे जिसमें सिर्फ दो निमोनिक होंगे और ये सारा का सारा Oxygen Therapy का जो टॉपिक है वो कवर हो जाएगा। इसलिए वो कौन से दो निमोनिक है ये देखने के लिए आप video के लास्ट तक बने रहिएगा। हम Oxygen Therapy के बारे में जानने से पहले सबसे पहले हम देखते हैं कि Oxygen Therapy बेसिकली है क्या। देखिए, किसी क्लाइंट को अगर मान लीजिए ऑक्सीजन लेने में या फिर ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही है जिससे उसका सेचुरेशन SpO2 जिसे कहते हैं वो मेंटेन नहीं कर पा रहा है, तो उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, ब्रीदिंग डिफिकल्टी की सिचुएशन में हम उस क्लाइंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। क्या क्या मेथड्स होते हैं वो हम इस video में देखेंगे। पर ऑक्सीजन जो थेरेपी है, ऑक्सीजन जो है हमेशा एक ड्रग की भांति यूज की जाती है। ड्रग समझ के ही इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। ऐसा नहीं है कि क्लाइंट की ज़रूरत नहीं है तो भी हम उसे ऑक्सीजन दे देंगे, या फिर विदाउट प्रेस्क्रिप्शन क्लाइंट को ऑक्सीजन दे देंगे, या फिर विदाउट प्रेस्क्रिप्शन क्लाइंट की ऑक्सीजन है उसका FiO2 percent बढ़ा देंगे। ऐसा नहीं करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि oxygen is as like as drug. First thing. Second, oxygen देने से पहले, ऑक्सीजन देने के दौरान और ऑक्सीजन देने के बाद किसी भी क्लाइंट के वाइटल साइंस हमें ज़रूर लेने होते हैं कि इस थेरेपी को देने से कोई फ़ायदा हुआ या नहीं। अगर बेनिफिट नहीं हुआ है तो हम क्या करते हैं, हमारे मेथड को क्या करते हैं, अपस्केल करते हैं कि मतलब इससे अगर फ़ायदा नहीं हुआ है तो हम मेथड को चेंज करेंगे या फिर अल्टीमेटली क्लाइंट को इंट्यूबेट करते हैं। इसलिए हमेशा ऑक्सीजन देने से पहले, दौरान और बाद में हमेशा हम वाइटल साइंस क्लाइंट के लेते हैं।
और क्या ध्यान रखते हैं, ऑक्सीजन देने का जो मेथड है उसके आधार पे हम क्लाइंट की स्पेसिफिक केयर्स बहुत नीड्स होती हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी क्लाइंट को हम देखते हैं सिंपल फेस मास्क पे है, तो वो कभी-कभी क्लाइंट ऐसे होते हैं जो क्लॉस्ट्रोफोबिक होते हैं और उस सिंपल फेस मास्क से क्या करते हैं, अपने आप को बंधा हुआ महसूस करते हैं किसी क्लोज स्पेस में। तो ऐसे क्लॉस्ट्रोफोबिक क्लाइंट्स के लिए हम क्या करते हैं, सिंपल फेस मास्क के दौरान हम उस क्लाइंट को इमोशनल सपोर्ट्स भी देते हैं। और, और हम देखते हैं जो मास्क होता है उसके अंदर क्लाइंट क्या करता है, मुंह को क्लियर नहीं कर पाता, माउथ क्लियर नहीं कर पाता, अपने सिक्रेशंस को बाहर स्पीट नहीं कर पाता। ऐसी सिचुएशंस में क्या उस क्लाइंट के एस्पिरेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं, कहीं ना कहीं वो क्लाइंट एस्पिरेट कर सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में हम क्या करते हैं, इस चीज़ के लिए भी उस क्लाइंट को मॉनिटर करते हैं बार-बार कि कहीं क्लाइंट ने एस्पिरेट तो नहीं कर लिया है। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं ये चीज़ें हमारे को oxygen therapy देने से पहले हमारे को ध्यान रखनी होती है, ठीक है। साथ ही साथ और क्या देखेंगे कि भाई अगर मान लीजिए 2 लीटर पर मिनट से ऑक्सीजन हम ज़्यादा दे रहे हैं तो क्लाइंट को हमेशा ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देनी चाहिए। मतलब कैसी ऑक्सीजन देनी चाहिए, ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन। क्यों? क्योंकि ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देते हैं तभी क्लाइंट का एयर जो एंट्री होता है, एयर पैसेज जो होता है क्लाइंट का, वो ड्राई नहीं हो पाएगा और म्यूकोजल इरिटेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो drying effect of air passage से प्रिवेंट करने के लिए हम क्लाइंट को ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देते हैं और ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देने के लिए हम क्या करते हैं, ह्यूमिडिफायर के अंदर डिस्टिल्ड वाटर भरते हैं। तो ये चीज़ें हमारे को बिफोर oxygen therapy किसी क्लाइंट को इनिशिएट करने से पहले ध्यान रखनी होती है। अब चलते हैं हमारे ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के मेथड्स के ऊपर। तो हम मेथड्स की बात करें सबसे पहले तो हम देखते हैं कि मेथड्स के अंदर हम देखते हैं चार तरीके से, वैसे बहुत सारे हैं ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के मेथड, पर एग्जाम जो हमारे से पूछे जाते हैं और कितना परसेंटेज के हिसाब से ये डिलीवर करते हैं क्लाइंट को ऑक्सीजन, उस हिसाब से हम चार जो मेन है methods to deliver the oxygen therapy वो हम देखते हैं सी एस पी एन से, ठीक है। C S P N, C S P N इस निमोनिक से हम याद रखते हैं। इसका वैसे देखिए याद रखने के लिए आप ध्यान रखिए, C for central school of practical nurse, central school of practical nursing, ठीक है, ये आपको याद रखना है सी एस पी एन से, ठीक है। C S P N means central school of practical nursing, ये एक निमोनिक है फ्रेंड्स, इससे हम ऑक्सीजन डिलीवरी के मेथड्स पढ़ते हैं, ठीक है।
अब ये निमोनिक है क्या बेसिकली? देखिए निमोनिक से आप समझिए, जो फॉरेन कंट्रीज होती है उसके अंदर रजिस्टर्ड नर्स और प्रैक्टिकल नर्स दोनों अलग होते हैं, जिनको आरएन और पीएन कहा जाता है। तो उनके लिए जो कॉलेजेस हो, होती हैं, स्कूल्स होती हैं, वो भी क्या होती है, डिफरेंट होती है। तो यहाँ पे प्रैक्टिकल नर्सिंग की जो स्कूल है उसको हम कह रहे हैं वहाँ पे central school of practical nursing, C S P N। अब इससे देखिए हम ऑक्सीजन डिलीवरी के मेथड्स को कैसे पढ़ते हैं। सी से हम देखते हैं कैनुला, जिसको हम कहते हैं नेजल कैनुला, ठीक है, nasal cannula, C for cannula, S for simple face mask, simple face mask, P for partial rebreathing mask और N for non rebreathing mask, ठीक है। तो ये हो गए हमारे ऑक्सीजन डिलीवरी के मेथड। सबसे कम परसेंटेज पे ऑक्सीजन दी जाती है कैनुला से, जिसे हम नेजल कैनुला या nasal prongs भी कहते हैं। क्या कहते हैं? nasal prongs, ठीक है। फिर उससे ज़्यादा हायर परसेंटेज पे दी जाती है सिंपल फेस मास्क से। थर्ड होता है पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क, फोर्थ होता है नॉन रिब्रीदिंग मास्क। तो हम हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन किससे दे सकते हैं साहब? हम दे सकते हैं नॉन रिब्रीदिंग मास्क से। ये बहुत बार एग्जाम में आपसे पूछा जा चुका है फ्रेंड्स कि जो हाईएस्ट परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन होती है वो किस मेथड से डिलीवर की जाती है, तो आपका जो आंसर होता है नॉन रिब्रीथिंग मास्क। ये लिख लीजिएगा आप, हाईएस्ट जो कंसंट्रेशन ऑफ मास्क डिलीवर करने का जो मास्क होता है वो कौन सा होता है, मेथड जो होता है कौन सा होता है, वो होता है नॉन रिब्रीथिंग मास्क होता है। अब हम चलते हैं सबसे पहले कैनुला की तरफ से, जिसे हम नेजल कैनुला कह रहे हैं। तो शुरू करते हैं फर्स्ट हमारा नेजल कैनुला। देखिए ट्रिक आपको याद हो चुका है, ये हमारा निमोनिक है वो आपको याद हो चुका है। सी एस पी एन मतलब central school of public nursing, मतलब C for cannula, nasal cannula, S for simple face mask, P for partial rebreathing mask, N for non rebreathing mask. अब देखते हैं हम फ्रेंड्स, ये जो नेजल कैनुला होता है ये ऑक्सीजन देने से पहले हमें क्या-क्या चीज़ों का पता होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, जो नेजल कैनुला होता है इससे ऑक्सीजन देने के लिए हम क्या करते हैं कि नेजल कैनुला आपने देखा होगा फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे एक फिगर आ रहा है, आपको एक डायग्राम देखने को मिल रहा है, ये नेजल प्रोंग का है, इसे ही हम नेजल कैनुला कहते हैं। तो ये नेजल कैनुला से जब हम ऑक्सीजन देते हैं तो हम क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि सबसे पहले तो देखिए इस मेथड से जो ऑक्सीजन दी जाती है नेजल कैनुला से, उससे 1 टू 6 लीटर पर मिनट तक ऑक्सीजन दी जा सकती है, ठीक है।
One to six litre per minute oxygen दी जा सकती है और सिक्स लीटर पर मिनट ऑक्सीजन से ज़्यादा देने के लिए हमारे लिए ये मेथड अप्रोप्रिएट नहीं है। अगर इससे ज़्यादा ऑक्सीजन देनी है तो हम दूसरे मेथड की तरफ जाते हैं। यहाँ पे इसकी क्या होती है, डिलीवरिंग की रेट होती है one to six litre per minute. अगर वन लीटर पर मिनट दे रहे हैं, ठीक है, तो हम देखते हैं twenty four percent of fraction oxygen inspire करता है क्लाइंट, मतलब उससे चौबीस परसेंट ऑक्सीजन क्लाइंट को डिलीवर होती है। टू लीटर पर मिनट हम देते हैं तो देखते हैं ट्वेंटी एट परसेंट उसको डिलीवर होती है। थ्री लीटर पर मिनट पे हम देखते हैं उसको क्लाइंट को डिलीवर होती है thirty two percent. Four litre per minute से क्लाइंट को डिलीवर होती है thirty six percent. Five litre per minute से क्लाइंट को डिलीवर होती है फोर्टी परसेंट और सिक्स लीटर पर मिनट से क्लाइंट को डिलीवर होती है फोर्टी फोर परसेंट। तो हम कहते हैं कि उस क्लाइंट को one to six litre per minute या ट्वेंटी फोर परसेंट से फोर्टी फोर परसेंट ऑक्सीजन देने के लिए क्लाइंट को कौन सा वे यूज़ करते हैं, नेजल कैनुला। ठीक है, तो मतलब ये लोवेस्ट कंसंट्रेशन से शुरू करने वाला मेथड है। यहाँ चौबीस परसेंट से भी क्लाइंट को क्या करी जाती है, ऑक्सीजन देनी शुरू की जा सकती है। ठीक है, तो नेजल कैनुला से हम क्या करते हैं, सबसे एक लीटर से शुरू कर देते हैं ऑक्सीजन देना। तो सबसे lowest concentration of oxygen delivery का मेथड कौन सा है साहब, नेजल प्रोंग या नेजल कैनुला। तो ये भी आपको ध्यान रहना चाहिए। ठीक है, लोवेस्ट कंसंट्रेशन के लिए कौन सा मेथड यूज किया जाता है, नेजल कैनुला। और क्या ध्यान रखना होता है, देखिए इस नेजल कैनुला से ऑक्सीजन प्रोवाइड करने से पहले क्लाइंट को देखिए ध्यान रखना होता है, किसी भी क्लाइंट की लंग डिजीज को हम पहले एसेस करते हैं। कोई भी Oxygen Therapy देने से पहले उस क्लाइंट को कौन सी लंग डिजीज है वो हम पहले इंश्योर करते हैं। अगर मान लीजिए कई ऐसी डिजीजेज होती हैं जिनमें क्लाइंट को हायर कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन दी नहीं जा सकती है, तो हमें क्या करना होता है, लोअर कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन उस क्लाइंट को देनी होती है। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, हम देखते हैं, ये आपको याद हो गया है वन टू वन लीटर से ट्वेंटी फोर परसेंट और हर एक लीटर पे फोर परसेंट क्या हो जाती है, इंक्रीज होती जाती है। ठीक है, टू लीटर पे twenty four plus four is equal twenty eight, three litre पे twenty eight plus four thirty two, four litre पे thirty two plus four is equal to thirty six, five litre पे thirty six plus four forty percent, six litre पे forty plus four is equal to forty four percent. ये आपको याद हो गया होगा, आप लिख लीजिए इसको। अब देखते हैं कि क्लाइंट को बहुत सारी कंडीशंस के अंदर क्या होते हैं, ऑक्सीजन की हायर कंसंट्रेशन देना क्या होता है, मना होता है। ठीक है, तो हम देखते हैं कि क्लाइंट की लंग डिजीज, हम कोई भी Oxygen Therapy देने से पहले किसी भी क्लाइंट की लंग डिजीज के बारे में एक ओवरव्यू जरूर लेते हैं कि इसे कौन सी डिजीज है। नेजल कैनुला से ऑक्सीजन प्रोवाइड की जाती है। देखिए सीओपीडी, सीओपीडी, ठीक है, क्रॉनिक एयरफ्लो लिमिटेशन भी कहते हैं इसी डिजीज को, chronic airflow limitation, chronic airflow limitation और क्रॉनिक हाइपरकेपनिया की जो सिचुएशंस होती है, क्रॉनिक हाइपरकेपनिया की जो सिचुएशन होती है उसके अंदर हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन डिलीवरी किससे देते हैं, nasal prongs से, क्रॉनिक हाइपरकेपनिया से। अगर कोई सिचुएशन से डील कर रहा है कोई क्लाइंट, उसको ये क्रॉनिक हाइपरकेपनिया है, सीओपीडी है या क्रॉनिक एयरफ्लो लिमिटेशन जिसे सीएएल कहते हैं, सीएएल या सीओपीडी दोनों एक चीज़ें होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आपको एग्जाम में ये भी दिया जा सकता है, ये भी दिया जा सकता है। तो इन सिचुएशंस में हम क्या करते हैं, क्लाइंट को 1 टू 2 लीटर पर मिनट ऑक्सीजन देते हैं, भले ही उसकी क्या होते हैं, उसकी जो सेचुरेशन है वो क्लाइंट की 89 टू 90 हम 90% तक हम मेंटेन करते हैं, 92% तक हम मेंटेन करते हैं। ऐसा नहीं है कि उसको हाईएस्ट ऑक्सीजन डिलीवरी करके उसके 100% सेचुरेशन मेंटेन कर ले, नेवर फ्रेंड्स, क्योंकि इन क्लाइंट्स के अंदर हमें ध्यान क्या रखना होता है कि लोवेस्ट लेवल ऑफ ऑक्सीजन जो हम उसे प्रोवाइड कर रहे हैं वो लोवेस्ट लेवल ऑफ ऑक्सीजन भी ही उसके अंदर क्या करेगा, ब्रीदिंग को धीरे धीरे इनिशिएट करता है और धीरे धीरे जैसे ब्रीदिंग इनिशिएट होएगी वैसे वैसे उस क्लाइंट का जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल है बॉडी में से वो वॉश आउट होएगा, ठीक है। इसलिए हमेशा हम क्या ध्यान रखते हैं कि उसको ज़्यादा ऑक्सीजन का जो लीटर पर मिनट है वो कंसंट्रेशन हम उसे नहीं देते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है नेजल कैनुला या प्रोंग से ऑक्सीजन देते टाइम पे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऑक्सीजन डिलीवरी का मेथड है, ऑक्सीजन क्या nasal prongs, इसके अंदर देखिए बहुत सारे बेनिफिट्स भी होते हैं क्लाइंट को। जैसे कि अगर मान लीजिए client continuously nasal facial facial mask पे है, फेस मास्क से ऑक्सीजन ले रहा है, तो हम क्या देखते हैं कि उसको बहुत सारी सिचुएशंस के अंदर, जैसे खाना खाने में, उसको ब्रश करने में, ऐसी सिचुएशंस में क्या होता है उसे ऑक्सीजन की ज़रूरत हो और उसे ये काम भी पूरे करने हैं डेली रूटीन के, तो उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, क्लाइंट को फेस मास्क वाले को nasal prongs पे ले लेते हैं, ठीक है, जिससे उसको ऑक्सीजन भी डिलीवर हो जाती है और उसका जो डेली रूटीन का काम है वो भी पूरा हो जाता है, ठीक है। साथ ही साथ इसका एक चीज़ ध्यान रखना होता है कि जिस साइड से इसके जो नॉस्ट्रिल्स के अंदर दोनों में ये फिट हो रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं फिगर के अंदर, तो जिस नॉस्ट्रिल, ये हमेशा जो बॉडी की साइड के अंदर इसके नॉस्ट्रिल्स जहां ओपन रहे नेजल प्रोंग के प्रोंग्स, उसी साइड के अंदर इसको नाक में क्या किया जाता है, नॉस्ट्रिल्स के अंदर फिट किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और क्या ध्यान रखते हैं, और ये ध्यान रखते हैं कि जहाँ पे इसको कंटिन्यूस लगाया हुआ है नॉस्ट्रिल्स में, वहाँ की स्किन की इंटीग्रिटी को बार-बार हम चेक करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हो गई हमारे को nasal prongs या नेजल कैनुला से ऑक्सीजन देते टाइम याद रखनी होती है। आपसे जो एग्जाम में पूछा जाता है, एक तो मैंने बताया कि lowest level of concentration of oxygen delivery कौन से मेथड से दी जाती है, नेजल कैनुला या नेजल प्रोंग से। सेकंड कि ये जो सीओपीडी, सीएएल या क्रोनिक हाइपरकेपनिया की सिचुएशन में किस मेथड से ऑक्सीजन डिलीवरी की जाती है, तो आपका आंसर होता है नेजल प्रोंग या नेजल कैनुला। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट मेथड, नेजल कैनुला या नेजल प्रोंग्स। नेक्स्ट हम देखते हैं friends second simple face mask, S for simple face mask. Simple face mask आपको यहाँ पे देखिए डायग्राम दिख रहा होगा, सिंपल फेस मास्क कैसा होता है। यूजुअली शॉर्ट टर्म और इमरजेंसी केयर में क्लाइंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करने का मेथड यही होता है, सिंपल फेस मास्क। मतलब शॉर्ट टर्म के लिए अगर किसी क्लाइंट को ऑक्सीजन देनी है तो सिंपल फेस मास्क से देंगे, ठीक है। और इमरजेंसी में किसी क्लाइंट को ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी है तो सिंपल फेस मास्क से देते हैं। तो ये हो गया हमारा S for simple face mask. इससे कितने से कितना लीटर ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जा सकता है, देखिए फ्रेंड्स, इससे 5 टू 8 लीटर पर मिनट तक ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जाता है। 5 लीटर से यहाँ पे हम देखते हैं 5 लीटर पर मिनट है तो उस क्लाइंट को ऑक्सीजन जा रहा है 40%, ठीक है। इस मास्क से 5 लीटर अगर देते हैं तो 40% इंस्पिरेशन ऑक्सीजन जाता है, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, ठीक है, एफ आई ओ टू जिसे हम कहते हैं, ठीक है। 6 लीटर से अगर हम देते हैं तो हम देखते हैं कि 45 टू 50% तक इसको ऑक्सीजन डिलीवर होती है। 7 लीटर पे हम देखते हैं इस क्लाइंट को 50 टू 55% ऑक्सीजन डिलीवर होती है। और 8 लीटर पर मिनट से इस क्लाइंट को अगर हम ऑक्सीजन देते हैं तो 55 to 60% fraction of inspired oxygen इसको क्लाइंट को डिलीवर होती है। तो हम क्या देखते हैं कि इस क्लाइंट को 5 to 8 litre means 40 to 60% of oxygen इस क्लाइंट को क्या मिलती है, सिंपल फेस मास्क से ऑक्सीजन मिलती है। यहाँ पे हम 5% जोड़ते जाते हैं, ठीक है, उसमें हम कितना जोड़ते हैं, 4%, जब किससे देते हैं, नेजल प्रोंग से। तो सिंपल फेस मास्क में 5% पर लीटर से अगर हम इंक्रीज करते हैं तो 5% परसेंट क्या हो जाता है, इंक्रीज होता है। 5% यहाँ पे fraction of inspired oxygen increase होता है। अब देखते हैं कि सिंपल फेस मास्क से अगर किसी क्लाइंट को ऑक्सीजन दे रहे हैं तो हमें क्या-क्या ध्यान रखना है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले सिंपल फेस मास्क से जब हम ऑक्सीजन किसी क्लाइंट को देते हैं तो हम देखते हैं कि क्लॉस्ट्रोफोबिक क्लाइंट होते हैं जिनको बंधा हुआ फील होता है किसी भी चीज़ के अंदर क्लोज्ड स्पेस में, तो उन क्लाइंट्स को हम क्या देंगे, उसको हम इमोशनल सपोर्ट देते हैं। दूसरा, कंटिन्यूसली सिंपल फेस मास्क अगर मान लीजिए उसके पूछ स्निगली फिट है तो वो क्या करेगा, स्किन को, इंटीग्रिटी को वो ब्रेक कर सकता है, इसलिए स्किन भी वहाँ पे बार बार एसेस की जानी चाहिए, किसी प्रकार की इंटीग्रिटी के अंदर ब्रेक तो नहीं हुआ है, कोई घाव तो वहाँ पे नहीं हो गया है। इसके अलावा हम बार बार ये चेक करते हैं कि जो क्लाइंट को ऑक्सीजन डिलीवर हो रही है वो ह्यूमिडिफाइड है या नहीं है। अगर ह्यूमिडिफाइड नहीं है तो हम ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन ही उस क्लाइंट को देते हैं। तो ये चीज़ें हैं हमारे को सिंपल फेस मास्क से अगर किसी क्लाइंट को ऑक्सीजन देते हैं तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। ये हो गया हमारा सिंपल फेस मास्क। अब थर्ड हम देखेंगे यहाँ पे P four partial rebreathing mask, P four partial rebreathing mask, partial rebreathing mask, partial rebreathing mask. यहाँ पे देखिए आपको एक डायग्राम दिखाई दे रहा है पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क का। देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर एक रिजर्वायर बैग है नीचे और ऊपर की तरफ फेस मास्क है। तो इस रिजर्वायर बैग के अंदर ऑक्सीजन ट्यूबिंग से 100% ऑक्सीजन इसके अंदर आके भर जाती है, जिससे ये इन्फ्लेट होता है। अब जैसे ही क्लाइंट क्या करेगा, इंस्पिरेशन करता है, तो वो इस रिजर्वायर बैग की जो 100% ऑक्सीजन है उसको इनहेल कर लेगा। ठीक है, अब क्या करेगा क्लाइंट, एक्सहेल करेगा, तो एक्सहेलेशन के साथ जो CO2 आई है वो दोनों तरफ के एक्सहेलेशन पोर्ट्स हैं, इनके थ्रू क्या होएगी, बाहर निकल जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड। परंतु पूरी तो नहीं निकल पाती है, थोड़ी सी कार्बन डाइऑक्साइड इस फेस मास्क में इस फेस मास्क में भरी हुई रह जाती है। अब जब नेक्स्ट जो ब्रीथिंग इनिशिएट होएगी उसके साथ जो ऑक्सीजन है वो इन्फ्लेटेड रिजर्वायर बैग की वो, और जो बची हुई कार्बन डाइऑक्साइड है जो फेस मास्क में भरी हुई है वो, ये दोनों क्या करेगी, अंदर इंस्पिरेशन के साथ इनहेल हो जाएगी। मतलब जब नेक्स्ट जो इंस्पिरेशन आया है उसके अंदर क्या होगा, पार्शियली जो कार्बन डाइऑक्साइड थी पिछली वाली ब्रीथ की, उसको वापस क्या करेगा क्लाइंट, री इंस्पिरेट कर लेगा, मतलब उसको रिब्रीथ कर लेगा। इसीलिए इस क्लाइंट के जो यूज़ किए जाने वाले मेथड को हम इसे पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क कह रहे हैं। मतलब यहाँ पे जो इंस्पिरेशन के साथ ब्रीदिंग के साथ पार्शियली पिछले वाले रेस्पिरेशन की कार्बन डाइऑक्साइड साथ जाती है, इसीलिए इसको हम पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क कहते हैं। ठीक है, और जबकि नॉन रिब्रीदिंग मास्क होएगा उसके अंदर इस तरह का वो बना हुआ होता है मास्क और रिजर्वायर बैग कि उसके अंदर एक परसेंट भी सी ओ टू पिछले वाले इंस्पिरेशन की नहीं जाती है। ठीक है, पिछले वाले रेस्पिरेशन की एक परसेंट भी सी ओ टू नहीं जाती है वापस इंस्पिरेशन के साथ, इसलिए उसे हम नॉन रिब्रीदिंग मास्क कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क जो मैंने आपको समझा दिया है। इसके अंदर क्या होते हैं देखिए, एक तो रिजर्वायर होता है, इन्फ्लेटेड रिजर्वायर, एक्सहेलेशन पोर्ट्स होते हैं, ठीक है, ये होते हैं इसके अंदर। अब इस, इससे क्लाइंट को कितना परसेंट तक ऑक्सीजन डिलीवर किया जा सकता है? 70 टू 90 परसेंट तक इससे क्लाइंट को हम ऑक्सीजन डिलीवर कर सकते हैं, ठीक है। और 6 टू 15 लीटर पर मिनट तक हम इसको ऑक्सीजन डिलीवर इससे कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या ध्यान रखते हैं, इसके अंदर जो रिजर्वायर बैग है वो किसी तरह से ट्विस्ट या किंक नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ये किंक हो गया तो इसके अंदर ऑक्सीजन क्या होएगी, इसके अंदर भर नहीं पाएगी, ये इन्फ्लेट हो नहीं पाएगा और क्लाइंट को ऑक्सीजन मिल नहीं पाएगी। इसलिए क्लाइंट सफोकेशन में क्या कर जाता है, प्रोग्रेस कर जाता है। इसलिए क्लाइंट को सफोकेशन से प्रिवेंट करने के लिए, बचाने के लिए हम क्या करेंगे कि ये ध्यान रखते हैं कि इसका जो रिजर्वायर बैग है ये किसी भी तरह से ट्विस्ट या किंक ना होने पाए, ठीक है फ्रेंड्स। अब इस पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क में हमने देखा है कि देखिए क्लाइंट क्या करता है, वन थर्ड तो क्या करता है, पिछले वाली जो ब्रीथ थी या पिछले वाले रेस्पिरेशन था उसकी कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कर लेता है, वापस इनहेल करता है या उसी ऑक्सीजन को इनहेल कर लेता है, उसके अंदर जो भी परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन होता है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं एक ऐसा मेथड जिसके अंदर क्या करते हैं, क्लाइंट पिछली वाली ब्रीदिंग या रेस्पिरेशन का ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड को री इनहेल नहीं करता है, उसी को हम कहते हैं नॉन रीब्रीदिंग मास्क। नेक्स्ट हम क्या देखेंगे, non rebreathing mask. Non rebreathing mask, non rebreathing mask. देखिए फ्रेंड्स, ये पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। कैसे? पार्शियल रिब्रीदिंग मास्क में जहां पे एक्सहेलेशन पोर्ट होते हैं वहां पे ये इसके एक्सहेलेशन वॉल होते हैं। क्या होते हैं? एक्सहेलेशन वॉल होते हैं, ठीक है। एक वॉल, नंबर वन वॉल क्या होते हैं, जहां पे एक्सहेलेशन पोर्ट होते हैं वहां पे नॉन रिब्रीदिंग मास्क में क्या होते हैं, एक्सहेलेशन वॉल होते हैं। तो जैसे ही क्लाइंट अंदर से एक्सहेल करेगा तो सारी की सारी कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगी, वॉल के साथ जैसे ही वो प्रेशर क्रिएट के बाहर निकल जाएगी, ठीक है। और इंस्पिरेशन करता है तो क्या होता है कि फेस मास्क और रिजर्वायर बैग के बीच में भी एक वॉल होता है, जिससे कि पूरी की पूरी ऑक्सीजन ही उस वॉल के साथ क्या करेगी, वाल्व के साथ सीधी ऑक्सीजन क्या हो जाएगी, डिलीवर होएगी क्लाइंट को। तो हम देखते हैं फेस मास्क और रिजर्वायर के बीच में, ठीक है, रिजर्वायर बैग जो है उसके बीच में हम क्या देखते हैं, एक वाल्व होता है, जिससे क्लाइंट क्या करता है, जैसे ही अगर मान लीजिए एक्सहेल करता है अपने शरीर से ऑक्सी कार्बन डाइऑक्साइड जब छोड़ता है तो वो इन वॉल्स के थ्रू क्या होगी, बाहर निकल जाएगी, पर रिजर्वायर बैग के अंदर नहीं घुस पाएगी। वो वाल्व तभी खुलेगा जब क्लाइंट क्या करता है, ऑक्सीजन को इंस्पिरेट करता है या इंस्पिरेशन शुरू करता है या इनहेलेशन लेता है तभी। तो इस तरह से ये दो वाल्व होते हैं जिससे क्लाइंट पूरी 100% तक की हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन यहाँ पे क्या करता है, क्लाइंट रिसीव करता है। तो हम देखते हैं यहाँ पे 90 टू 100% तक अगर ऑक्सीजन किसी क्लाइंट को देनी है तो हम किस मेथड से प्रोवाइड करते हैं, नॉन रिब्रीदिंग मास्क से, ठीक है, नॉन रिब्रीदिंग मास्क से, या more than 15 litre per minute oxygen इससे हम क्या कर सकते हैं, क्लाइंट को डिलीवर कर सकते हैं। ये हो गया हमारा नॉन रिब्रीदिंग मास्क। इसमें क्या-क्या ध्यान रखना होता है, देखिए फ्रेंड्स वही चीज़ें हमारे को ध्यान रखनी होती है। जो रिजर्वायर बैग है, एक तो वो किंक नहीं होना चाहिए, ट्विस्ट नहीं होना चाहिए। दूसरा ये जो रिजर्वायर बैग है ये 2/3 हमेशा एक ब्रीदिंग साइकिल के बीच के अंदर 2/3 फिल हो जाए, इस तरह से हमारे को डिलीवरी रेट सेट करनी होती है, ठीक है। हमेशा 2/3 फिल रहना ही रहना चाहिए। तो ये हमारे को नॉन रिब्रीदिंग मास्क में हमारे को ध्यान रखना होता है। साथ ही साथ क्लॉस्ट्रोफोबिक क्लाइंट होता है तो उसको इमोशनल सपोर्ट भी दिया जाता है, स्किन इंटीग्रिटी को बार बार चेक किया जाता है। तो ये होता है हमारा नॉन रिब्रीदिंग मास्क के अंदर। ये हाईएस्ट ऑक्सीजन डिलीवरी का मेथड है, एग्जाम में आपसे पूछा जाता है हाईएस्ट कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन किस मेथड से दी जाती है, तो हाईएस्ट कंसंट्रेशन दी जाती है नॉन रिब्रीदिंग मास्क से। तो ये हो गए हमारे ऑक्सीजन डिलीवरी के मेथड, कौन-कौन से, cannula, simple face mask, partial rebreathing और नॉन रिब्रीदिंग मास्क। अब देखते हैं हम venturi mask. फ्रेंड जो venturi mask होता है वो इन सभी फेस मास्क से, जो partial rebreathing, simple face mask, non rebreathing, इन सभी मास्क से क्या होता है, डिफरेंट होता है, क्योंकि इसकी ईच लीटर ऑफ ऑक्सीजन के साथ एक प्रोपोर्शनल अमाउंट ऑफ एयर क्या की जाती है, डिलीवर की जाती है क्लाइंट को, ठीक है, इस venturi mask से। इसीलिए क्या किया जाता है कि इस venturi mask के जो बॉटम एंड पे क्या होता है, एक एडाप्टर लगा होता है जो कि डिफरेंट कलर्स का होता है। अगर मान लीजिए क्लाइंट को क्या करी जाती है, इससे 100% ऑक्सीजन डिलीवर की जा रही है, फिर एडाप्टर होता है और फिर मास्क होता है। तो ये एडाप्टर क्या करता है, उस क्लाइंट की जो 100% ऑक्सीजन है उसके अंदर क्या कर देगा, और जो बाहर की एनवायरमेंटल एयर है उसको एंट्री देगा, जिससे क्या होगी, ये 100% ऑक्सीजन क्या करेगी, अब 60 रह जाएगी या फिर 40 रह जाएगी या फिर 35 रह जाएगी या फिर 31 रह जाएगी या फिर 28% रह जाएगी या फिर 24% रह जाएगी, क्योंकि ये विभिन्न प्रकार के जो एडाप्टर्स है वो इसके साथ क्या किए जाते हैं, ऐड किए जाते हैं। तो ये जो एडाप्टर्स होते हैं इनके आधार पे जो venturi mask होता है वो venturi mask क्या करता है, इन्हीं के आधार पे ऑक्सीजन डिलीवर करता है, इनकी परसेंटेज को वेरी करके, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि अगर मान लीजिए जो venturi mask होता है, देखिए फ्रेंड्स इसका नाम है venturi, means vent plus air, ठीक है। ऑक्सीजन के साथ यहाँ पे क्या की जाती है, एयर भी दी जाती है, इसीलिए इसको venturi mask कहते हैं। Venturi mask के अंदर हम देखते हैं कि बहुत प्रकार के क्या होते हैं, एडाप्टर्स होते हैं। इनके एडाप्टर्स के कलर देखिए, हम देखते हैं नंबर 1 ब्लू, वाइट, ठीक है, ऑरेंज, yellow, red, then green, ठीक है। Blue, white, orange, yellow, red and green, ठीक है। ये जो ब्लू होता है इससे क्लाइंट को डिलीवर होती है 24%, वाइट से 28%, ऑरेंज से 31%, येलो से 35%, रेड से 40% और ग्रीन से 60%। याद कैसे रखना है, अब यही तो बात आती है कि एग्जाम के अंदर आपसे यही पूछा जाता है कि ग्रीन कलर के venturi mask से कितना परसेंट ऑक्सीजन उसको डिलीवर हो रहा है। आपका आंसर होता है 60%। पर याद कैसे रखना है, देखिए फ्रेंड्स एक छोटा सा आपको ट्रिक बताता हूँ, निमोनिक बताता हूँ। अगर मान लीजिए आपके घर पे दो चीज़ पड़ी है, ठीक है, एक तो ऑरेंज और एक पड़े हैं रेड गवावा। देखिए गवावा में वाइट और रेड दोनों होते हैं, ठीक है। अब देखते हैं अगर मान लीजिए आपके घर पे पड़े हैं या तो ऑरेंज या फिर रेड गवावा, और कोई गेस्ट आपके घर पे आता है और पूछता है, आप उससे पूछते हो कि भाई किस चीज़ का जूस लोगे, तो आप बातों ही बातों में आप उससे पूछते हैं बाय द वे ऑरेंज या red guava, by the way orange या रेड गवावा, मतलब क्या लेना आप पसंद करेंगे, ऑरेंज लेंगे, ऑरेंज का जूस लेंगे या फिर रेड गवावा का जूस लेंगे, ठीक है। तो अब हम उससे क्या पूछते हैं, by by the way orange या रेड गुआवा। तो इस तरह से आप याद रखते हैं, बाई मतलब ब्लू, वे मतलब वाइट, ऑरेंज मतलब ऑरेंज, या मतलब येलो, रेड मतलब रेड, ग्रीन मतलब गुआवा। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं venturi mask के एडेप्टर्स के थ्रू कितना परसेंट ऑफ ऑक्सीजन क्या की जा सकती है, डिलीवर की जा सकती है। तो यहाँ पे लोवेस्ट याद करने के लिए आपको बाई से मतलब ब्लू और हाईएस्ट मतलब ग्रीन से गुआवा, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। ये हो गए venturi mask के एडेप्टर्स से कितना परसेंट ऑक्सीजन डिलीवर की जाती है वो, और venturi mask कैसा होता है और बेसिकली इसमें कितनी परसेंट ऑक्सीजन कितनी परसेंट क्यों रह जाती है, ये मैंने आपको समझा दिया है। केयर वही होती है, जैसे क्लाइंट अगर क्लॉस्ट्रोफोबिक फील हो रहा है तो उसको हम इमोशनल सपोर्ट देते हैं, साथ ही साथ हम और क्या करते हैं, उसकी स्किन इंटीग्रिटी को चेक करते हैं। ये सब चीज़ें हम इस venturi mask वाले क्लाइंट को जब हम ऑक्सीजन देते हैं तो ध्यान रखते हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे होते हैं, जैसे मास्क एरोसोल मास्क हो गया, जो नेबुलाइजर मास्क होता है उसको हम एरोसोल मास्क कहते हैं। हाई ह्यूमिडिफाइड एयर देने के लिए, हाई ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देने के लिए हम क्या करते हैं, क्लाइंट को एरोसोल मास्क लगाते हैं या नेबुलाइजर मास्क लगाते हैं, जिससे क्या करते हैं कि ये जो नेबुलाइजेशन के अंदर मान लीजिए कोई फ्लूइड या कोई भी जो नेबुलाइजेशन रेस्प्यूल डाल दिया जाता है तो उसकी वेपर बन जाती है, एरोसोल बन जाता है, और वो क्लाइंट क्या करता है, इंस्पिरेशन के साथ इनहेल कर लेता है, जिससे उसके थिक सिक्रेशंस होते हैं वो क्या होते हैं, टूट के बाहर आने की प्रॉपर्टी रखते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम क्या करते हैं, उसके जो थिकन सिक्रेशन है वो बाहर आते रहते हैं अगर हम उसको एरोसोल मास्क से ऑक्सीजन लगाते हैं तो। इसके अलावा होता है फेस टेंट। अगर मान लीजिए किसी क्लाइंट का फेस बर्न हो गया तो उस क्लाइंट को हम क्या करते हैं, फेस टेंट से ऑक्सीजन देते हैं, जिससे क्लाइंट को इरिटेशन नहीं होती है। तो इस तरह से हम बहुत सारे जो ऑक्सीजन डिलीवरी के मेथड हैं उनको देखते हैं। तो हमारे चार मेथड जो थे हमने उनको देखा, सी एस पी एन से याद किया, central school of practical nursing, और जो venturi mask है उसको हमने अलग से स्टडी किया क्योंकि उन सभी में कोई भी एयर एंट्री नहीं थी एनवायरनमेंट की, एनवायरमेंटल एयर की एंट्री सिर्फ venturi mask में है, इसलिए हमने इसको पढ़ा अलग से और इससे कितना ऑक्सीजन डिलीवर हुआ वो हमने इससे देखा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स ये video आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर ये video आपको पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, video को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स जो कि Norcet, PGIMER, JIPMER, GMCH इन सभी की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इसको शेयर करिए, फॉरवर्ड करिए। साथ ही साथ Facebook पे जो Nursing Adhikari पेज है आप उसको भी फॉलो करिए, Instagram के Nursing Adhikari पेज को फॉलो करिए, Telegram पे जो Nursing Adhikari चैनल है उसे भी ज्वाइन करिए, जहां पे मैं आपके लिए बहुत सारे वीडियोज, शॉर्ट्स और वैकेंसीज की इंफॉर्मेशन, पीडीएफ, नोट्स सभी आपको प्रोवाइड करता हूं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।